दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel basic pharmacy lecture में। तो आज जो हम वीडियो लेके आए हैं वो लेके आए हम न्यूरोकाइंड की सभी मेडिसिन के बारे में। इस वीडियो में हम एक एक करके डिस्कस करेंगे न्यूरोकाइंड की जितनी भी मेडिसिन है उनके ऊपर। तो जो भाई हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाली वीडियो उन्हें मिलती रहे। इस वीडियो का पीडीएफ आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लिंक को ओपन करें, हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़े और वहां से पीडीएफ को डाउनलोड करें। तो चलो शुरुआत करते हैं हम अपनी वीडियो की। तो हमारी जो पहली मेडिसिन होएगी इसमें वो है न्यूरोकाइंड गोल्ड। न्यूरोकाइंड गोल्ड ये एक मल्टीविटामिन कैप्सूल्स है जिनका यूज़ हम मल्टीविटामिन के तौर पे करते हैं। जैसे इसका जो मेन यूज़ होता है वो अनीमिया और हमारी बोन से संबंधित परेशानियों को करने के लिए किया जाता है। ये जो फॉर्मेशन करता है वो आरबीसी के नए सेलों का फॉर्मेशन करता है। जैसे किसी को अनीमिया हो गया है, अनीमिया मतलब रेड रेड ब्लड सेल कम हो जाते हैं उसमें, ठीक है ना, तो उस केस में ही इसका इस्तेमाल किया जाता है। वहीं बात करें डोज की, तो भाई डोज इसमें कम से कम दिन में एक बार तो लेनी चाहिए और बाकी पेशेंट की प्रॉब्लम और पेशेंट की सिचुएशन पे डिपेंड करता है। यहाँ से आप देख सकते हो जी, इसमें सारे कंटेंट पाए जाते हैं, vitamin B six, vitamin D three, folic acid, ferrous, zinc sulphate, magnesium sulphate, copper sulphate, potassium iodine. तो ये सारे इसमें हमारे सॉल्ट पाए जाते हैं। नेक्स्ट जो हमारी टेबलेट है वो है Nurokind LC. Nurokind LC इसमें क्या क्या पाया जाता है? इसमें जो पाया जाता है वो mecobalamin, folic acid, L tartrate, L carnitine, ये इसमें साल्ट हमारे पाए जाते हैं। यूज़ की बात करें तो न्यूरोकाइंड एलसी का इस्तेमाल हम कार्डियोमायोपैथी में करते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा हम स्केलेटल मायोपैथी में भी इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। ये सभी दिल की बीमारी से संबंधित होती है, तो उस केस में इसका इस्तेमाल किया जाता है। वहीं डोज की बात करें तो डोज एज पर डॉक्टर आपको लेनी होती है। नेक्स्ट जो हमारी मेडिसिन है वो है न्यूरोकाइंड ओडी। न्यूरोकाइंड ओडी, अब इसमें जो साल्ट पाया जाता है वो खाली पाया जाता है मिकोबालामिन। मिकोबालामिन, और मिकोबालामिन का क्या यूज़ होता है? तो न्यूरोकाइंड ओडी का यूज़ विशेष रूप से मेगलोब्लास्टिक अनीमिया, डायबिटिक न्यूरोपैथी के लिए किया जाता है। अब डायबिटिक न्यूरोपैथी क्या होता है? डायबिटिक न्यूरोपैथी वो बीमारी होती है जैसे हमारे किसी पेशेंट को शुगर हो गया, डायबिटीज़ है, उस डायबिटीज़ में क्या हुआ, उसका शुगर लेवल बढ़ गया और उस शुगर लेवल की वजह से उसके जो उसके जो वेन्स वगैरह है वो धीरे धीरे डैमेज होना शुरू हो गए, ठीक है ना, वेन्स में प्रॉब्लम आने लग गई, तो वो होता है हमारा डायबिटिक न्यूरोपैथी। तो उसके लिए न्यूरोकाइंड ओडी का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट जो हमारा मेडिसिन है वह है न्यूरोकाइंड डी थ्री। इसमें जो हमारा साल्ट पाया जाता है वो पाया जाता है mecobalamin, alpha lipoic acid, vitamin D three, folic acid, pyridoxine hydrochloride, ये इसमें साल्ट पाए जाते हैं। ये एक मल्टीविटामिन कैप्सूल्स हैं। इसका इस्तेमाल डायबिटिक न्यूरोपैथी के मरीजों के लिए किया जाता है, ठीक है ना। देखो ये रहा, डायबिटिक न्यूरोपैथी एक ऐसी स्थिति है जहां ब्लड शुगर के कारण कुछ तंत्रिकाओं को नुकसान होता है, तो इसका भी सेम यूज़ है, ये भी डायबिटिक न्यूरोपैथी के लिए यूज़ की जाती है। हमारी जो नेक्स्ट मेडिसिन आती है वो आती है न्यूरोकाइंड जेड मोर। इसमें जो कंटेंट पाए जाते हैं वो zinc, mecobalamin, vitamin B, folic acid और नियासिनामाइड एंड क्रोमियम पाया जाता है। इस टैबलेट ये भी एक मल्टीविटामिन है, ठीक है ना। इसका इस्तेमाल हम क्या करते हैं, पोषक की जो कमी हो जाती है, जिसमें हमें पोषण की कमी हो जाती है, जैसे vitamin B three, B six, B nine और बी ट्वेल्व की कमी के लिए इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है।
हमारी जो नेक्स्ट मेडिसिन है वो है न्यूरोकाइंड प्लस आर एफ। इसमें भी जो हमारा कंटेंट पाया जाता है वो mecobalamin, alpha lipoic acid, pyridoxine and folic acid पाया जाता है। इस टैबलेट का भी यूज़ मेगलोब्लास्टिक अनीमिया या पोषण की डेफिशिएंसी के लिए किया जाता है। ये सारे ही ज़्यादातर देखे जाए तो हमारे मल्टीविटामिन्स हैं, ठीक है, और सबका ज़्यादातर यूज़ हम मेगलोब्लास्टिक अनीमिया या डायबिटिक उसमें करते हैं, डायबिटिक न्यूरोपैथी में करते हैं। नेक्स्ट जो हमारी टैबलेट है वह है न्यूरोकाइंड जी। इसमें जो कंटेंट हमारा पाया जाता है वह है गाबापेंटिन एंड मिकोबालामिन, दो साल्ट इसमें पाए जाते हैं, ठीक है ना। ये दो साल्ट से मिलकर बनी हुई कॉम्बिनेशन मेडिसिन है और ये, ये भी हमारी पेन को ठीक करने के लिए, जो हमारी नर्व डैमेज हो जाती है उसके पेन को ठीक करने के लिए ये मेडिसिन का यूज़ हम करते हैं। This medication is useful in the treatment of pain due to nerve damage, ठीक है ना। नर्व डैमेज, जो हमारी नर्व डैमेज हो जाते हैं उसके, उससे जो हमारा पेन होता है, ठीक है, तो उस पेन को ठीक करने के लिए न्यूरोकाइंड जी का इस्तेमाल हम करते हैं। तो भाई ये थी हमारी सभी न्यूरोकाइंड जी की मेडिसिन, न्यूरोकाइंड कंपनी की मेडिसिन, ठीक है ना। ये ज़्यादातर सभी मेडिसिन मल्टीविटामिन्स के तौर पे यूज़ करी जाती हैं और पेन के लिए यूज़ करी जाती हैं। जो पेन हमारे डायबिटिक न्यूरोपैथी या मेगलोब्लास्टिक अनीमिया से होते हैं, ठीक है ना, उन केसों में ये ज़्यादातर यूज़ करी जाती है। तो उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आई होगी, और अगर थोड़ी बहुत दिक्कत है तो वीडियो को दोबारा ज़रूर सुने, ठीक है। इस वीडियो का पीडीएफ आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसी ही और मेडिसिन की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलो भाई, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट मेडिसिन के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।